मध्य पर्देश पुलिस आवास एवं अधो सरंचना से मनावर को एक करोड तेरा लाग छियासी हजार का नया थाना भवन बनाने की सोगात मिली है नया भवन दो मनजिला बनाया जाएगा जिसका भूमी पुजन मनावर विधायक डॉक्टर हीरा लाल अलावा धार पुलिस अधिक्षक आधित्य पर्टाप सिंग वह जो गेश जी महाराज ने भूमी पूजन किया आपको बता दे कि मनावर नगर में 50 वर्षो पुराने जजजर भवन में पुलिस थाना संचालित हो रहा था जिसको लेकर मध्य पर्देश पुलिस आवास एवं अधो सरचना विभाग से मनावर को नया थाना बनाने की सविकृति मिली है जिससे पुलिस विभाग में खुशी चा गई है जिसका आज भूमी पूजन कराने के लिए मनावर विधायक जोक्टर हिरालाल अलावा धार पुलिस अधिक्षक आदिते पर्टाप सिंग वयोगेश महराज जी पहुँचे मनावर से सवदाता दिनेश पचेल की रिपोर्ट कि कबनात सरकार का जो पिछले सतर सालों से रुके पड़े काम थे उसके लिए फंड दे रही है उनका में तहे दिल से धनिवाद देना चाहूंगा और जो इस्टाप की कमी का एक मुद्दा है उसके लिए मानिय मुख्यमंत्री जी को अर लेड़ी एक पत्र लिग चुका हो कि जो भी हाँ पे स्टाप में कमी है उसका भूमी पूजन था उसकी बिल्डिंग का भूमी पूजन था और ये 1.13.000.000 का थाना बन रहा है और जो आपकी स्टाप वाली बात है हमने अलड़ी विदायक जी ने भी उसमें प्रयासरत है और उन्होंने भी इसमें पत्र लिख मंत्री जी को और हमने अपनी दर से प्रोपोजल अलड़ी भे दिया है जिसमें उमरवन थाने का उन्होंने और सिंगाना को भी चौकि सब-इंस्पेक्टर चौकि में उन्होंना है ये उन्होंने के बाद वहां सांक्षन जो स्टाफ है उसकी संख्या बढ़ जाएगी और और अभी भी लगातार जो पोस्टिंग की जा रही है ताकि थाने में परियाद बल रहे हैं ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बैल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवारी